हर राह रोशन है, गर तुझे एक खुद पर भरोसा है मनुष्य गुणों और अवगुणों की खान है दुनिया में ऐसा कोई नहीं, जो सर्व गुण संपन्न हो सभी में गुण और अवगुण दोनों ही विद्यमान है मनुष्य अगर अपने गुणों को पहचाने तो आस्मा छूले और अगर अपने अवगुणों को पहचाने तो उनसे सीख कर कुछ बरलाव ला सके और अपने भले के लिए प्रेवित हो लेकिन अपने अवगुणों को और गलतियों को ना पहचानना और ना मानना इंसान की सबसे बड़ी खूबी मानी जाती है लेकिन अगर उसे ये पता चले कि उसके अवगुन्ट उसे क्या सिखा जाते हैं और उसके बारे में क्या सोचते हैं उसे किस तरह का अभ्यक्तित तो देते हैं तो शायर वो खुद में कुछ बदलावला सके इसी विशय पर मेरी एक छोटी सी कवीता, छोटी सी प्रस्तुती आखरी तक बने रहिएगा और मेरा प्रोचसाहन जरूर बढ़ाईएगा तो सुनिए आत्म विश्वास कहता है दुनिया की भीड में तुझे सबसे अलग पाता हूं देख तेरा हुनर मैं निखर जाता हूं क्रोध कहता है दुनिया की भीड में तुझे सबसे अलग पाता हूं देख तेरे भीतर का डर तुझे ही कमजोर पाता हूं तुझे ही कमजोर पाता हूँ प्रेम कहता है दुनिया की भीड में तुझे सबसे अलग पाता हूँ देख तेरा कोमल मन मैं तुझसा ही हो जाता हूँ घ्रणा कहती है दुनिया की भीड में तुझे सबसे अलग पाती हूँ देख तेरा काला मन तुझसे ही घ्रिणित हो जाती हूँ जुनून कहता है दुनिया की भीड में तुझको सबसे अलग पाता हूँ देख तेरे भीतर का जोश तुझे मन्जिल तक पहुचाता हूँ और जीवन कहता है जीवन कहता है जैसा तुम चाहोगे वैसा ढ़ल जाओंगा तेरे हाथ तेरे कर्म है तुझसे ही जाना जाओंगा अगर आपको मेरी लिखी कविताय पसंदा रही है तो फिर मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दे और मेरा प्रोच साहन बढ़ाते रहें जिससे आपके सामने और भी खुब सूरत कविताओं का खजाना मैं पेश करती रहूँ धन्यवाद तर नहीं पस्तर ओताज साहन प्रोच अने मैं ग creators भी खुबसे अरो सब्सक्राइब